Hey everyone, welcome back to another video, सब्सक्राइब इस वीडियो में नाओ किस तरह से आप इराट कोली को ड्रो कर सकते हैं वीडियो रियल टाइम में यह थोड़ी ची फास्ट किया है, बट आप काफी कुछ समझ सकते हैं अगर अच्छे से अब्जर्व करेंगे तो तो मैं freehand draw कर रहा हूँ, pencil measurement method का यूज करके, आप grid का भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर मैंने वीडियो थोड़ी फास्ट किया कि आउटलेंस में काफी बोरिंग सा लगता है, रियल टाइम में मुझे 25 मिनेट्स लगे थी इसकी आउटलेंस को बनाने में कि पातर हैं बनाने में बनाने में ど बनाने में एंखवाई को जो कि एंखा लगता हैं जाए में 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 कर दूच अबगे दशendeव nghỉ में कर जाने खाफिए हैं झाल झाल तो गैस आउटलेंड कमेड हो चुकि आप मैं यूज़ कर रहा हूँ कैमलेंड की सौफ चार्पॉर पैंसिल जो भी डार की जाया है आई ब्रोज आइस बगैडर अके लिए और गैस अगर आप फ्री हैंड आउटलेंड को द्रो करते हो तो आपको shading करते वक्त काफी ध्यान रखना पड़ता है एक एक पार्ट को अच्छे से उब्ज़र कोई के shading करनी पड़ती है क्योंकि freehand outline में बिल्कुल accurate नहीं बन पाता है हमको shading करते हो इसको ठीक करना पड़ता है साथ ही साथ जो कि आप अभी देखना में करूँगा वैसे मैंने complete shading के tutorials बना रखे हैं आपने देखी होंगे अगर नहीं देखे तो चेक कर लेना और real time में भी upload कर रखे हैं तो वो भी आप चेक कर सकते हैं और skin के texture के लिए मैं Artline की HB, 2B, 4B pencil का यूज कर रहा हूँ अब ही तो मैं HB का यूज कर रहा हूँ तो light areas के लिए HB का कर रहा हूँ उसके बाद second layer के लिए 2B, 4B इस तरह से मैं layer by layer shading कर रहा हूँ जैसे के मैं usually करता हूँ स aider हैं मैं तो बाद करते हैं सब्सक्षणान झाह बहां कर रहा हूँ झाल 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 बियर्ड, मुस्टैचे और हेर के लिए मैं वही सॉफ्ट चार्कॉर पैंसिल का ही उसकरूँगा बिधियर्ण oुद्ट कर फलिए हती ही कि लिए भी इंड भी सॉक्नाओाइ़। झाल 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 ये झाल झाल ये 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 झाल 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 तो गैसे कुछ इस तरह की लग रही है बिल्कूल 100% accurate तो नहीं लग रही होगी 90 या फिर 80% लग रही होगी थोड़ा बहुत आपको face में difference भी दिख रहा होगा कि मैंने freehand draw किया था तो अगर आपको ऐसी results भी मिलते हैं तो भी काफी बढ़िया है इस तरह के results भी काफी आप कितना time लगाते हो मैंने इसमें ज़्यादा time नहीं लगा है जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने बिल्कूल प्रफेक्ट जीए तो आपको patience भी रखना होगा बिल्कूल अच्छे से एक पार्ट को अच्छे से अब्जर्व करके shading करने पड़ेगी को साफ च्छे सकते हैं मैंने जल एफे लाचेiggly ड्साफंजर मैंकर आपको आपको य больше करें मैं कर दोदोर आपकोewार्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हेर के लिए मैं soft charcoal pencil का यूज़ कर रहा हूं layer by layer shading करके फिर इसको blend करके फिर eraser का यूज़ कर लेंगे ताल आज़ कर दो कर दो कर दो कर दो करेंगे हूं हूब आज़ आज़ खूड़ गर दो झाल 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 झाल